Introduction to scorpions. Scorpions are arachnids. Arachnids differs from the insects as insects have three body parts, arachnids have two body parts. उसके साथ साथ जो इंसेक्ट्स हैं इनके अंदर एंटीना मौजूद होता है, जबकि एरेक्निड्स के अंदर एंटीना मौजूद नहीं होता। अब अगर हम Scorpions की बात करें तो Scorpions एरेक्निड्स हैं और प्रीडेटरी एरेक्निड्स हैं, यानी ये प्रीडेटर्स हैं। ये हमारे इकोसिस्टम के अंदर, फूड वेब के अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। Scorpions की अगर हम ऑर्डर की बात करें तो Scorpions ऑर्डर से इनका ताल्लुक है। इनके अंदर एट लेग्स यानी फोर पेयर्स ऑफ लेग्स मौजूद हैं और इनके अंदर स्पेशल स्ट्रक्चर ग्रास्पिंग पिंसर्स, अगर हम इस स्लाइड के अंदर देखें तो ये ग्रास्पिंग पिंसर्स मौजूद हैं। ये वो स्ट्रक्चर्स हैं जिनके जरिए ये अपने प्रे को पकड़ते हैं। आमतौर पर यह ख्याल किया जाता है कि ऐसे Scorpions जो कि अपने वैनम का कम इस्तेमाल करते हैं या जिनका वैनम ज्यादा टॉक्सिक नहीं होता, उनके ये पिंसर्स काफी मजबूत होते हैं, काफी डेवलप होते हैं, क्योंकि इन्होंने अपने प्रे को इन्हीं स्ट्रक्चर्स के जरिए कैप्चर करना होता है। लेकिन ऐसे Scorpions जिनका वैनम काफी स्ट्रांग होता है, काफी टॉक्सिक होता है, वो अपने स्टिंग के जरिए, अपने वैनम के जरिए अपने प्रे को पैरालाइज करते हैं। ऐसे Scorpions के अंदर ये स्ट्रक्चर ज्यादा डेवलप नहीं होते। उसके अलावा जो Scorpions हैं इनको आसानी से पहचाना जा सकता है। इनकी सेगमेंटेड टेल है और इस टेल के एंड के ऊपर एक कर्व स्ट्रक्चर मौजूद है जिसको स्टिंगर कहते हैं। ये जो स्टिंगर है ये वैनम ग्लैंड के साथ अटैच है। स्पाइडर के अंदर हमने देखा कि स्पाइडर के अंदर जो वैनम ग्लैंड है वो चैलिसरा के अंदर मौजूद है और वो फैंग के जरिए अपना वैनम इंजेक्ट करता है। यहां पे जो वैनम ग्लैंड है वो टेल के अंदर मौजूद है और इस स्टिंगर के जरिए जो स्कॉर्पियन है ये अपना वैनम अपने प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट करता है, उसको पैरालाइज करता है। उसके बाद अगर हम Scorpions की फूड के बारे में बात करें तो Scorpions मुख्तलिफ किस्म के इंसेक्ट्स के ऊपर फीड कर सकता है। फॉर एग्जांपल ग्रास हॉपर्स के ऊपर फीड कर सकता है, स्मॉल इंसेक्ट्स के ऊपर फीड कर सकता है, फ्लाइज के ऊपर फीड कर सकता है। आमतौर पर ये स्मॉल साइज इनवर्टिब्रेट को अपनी खुराक बनाते हैं, लेकिन कुछ स्कॉर्पियन ऐसे भी हैं जो स्मॉल वर्टिब्रेट के ऊपर भी फीड कर सकते हैं। उसके अलावा ये अपने जो पिंसर्स हैं उनको यूज करते हैं अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए और अपने वैनम का इस्तेमाल करते हैं अपने प्रे को इमोबिलाइज करने के लिए। उसके बाद ख़ास तौर पर ऐसे स्कॉर्पियन जो कि हाईली पॉइजनस हैं, जो कि मेडिकली इंपॉर्टेंट है, ये स्कॉर्पियन की एक इंपॉर्टेंट फैमिली है जिसको फैमिली बुथिडी कहते हैं, इस फैमिली से बिलोंग करते हैं। इस फैमिली के मेजॉरिटी ऑफ जो Scorpions हैं वो पॉइजनस हैं। इवन इसमें से बहुत सारे Scorpions ऐसे हैं जो कि सिंगल बाइट से, सिंगल स्टिंग से अपने प्रे को किल कर सकते हैं। इवन के अगर एक स्कॉर्पियन दो तीन स्टिंग एक ह्यूमन बेबी को करे तो उसकी डेथ हो सकती है। स्कॉर्पियन वैनम काफी टॉक्सिक होता है और इसकी जो बाइट है वो काफी पेनफुल होती है, सवियर किस्म की दर्द होती है स्कॉर्पियन बाइटिंग के बाद। और ये जो वैनम है ये हमारे नर्वस सिस्टम के ऊपर अटैक कर सकता है, ये हमारे ब्लड के ऊपर अटैक कर सकता है, ये हार्ट की जो नॉर्मल फिजियोलॉजी है उसको डिस्टर्ब कर सकता है। अब जो Scorpions हैं इसके अगर हम हैबिटेट की बात करें तो ये तकरीबन हर किस्म के हैबिटेट के अंदर पाए जाते हैं। ख़ास तौर पर ये माउंटेनस एरियाज या फिर डेजर्ट्स के अंदर ज़्यादा देखे जाते हैं। अब ऐसे Scorpions जो कि डेजर्ट्स के अंदर हैं, जहां पे पानी की कमी होती है, आमतौर पर यह देखा गया है कि ये स्कॉर्पियन अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए अपने वैनम का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे Scorpions जो डेजर्ट्स के अंदर मौजूद होते हैं इनका वैनम काफी जहरीला होता है, जबकि ऐसे Scorpions जो कि माउंटेनस एरियाज के अंदर मौजूद हैं उनके पिंसर्स काफी डेवलप होते हैं, जो ये इंडिकेट करते हैं कि शायद ये अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए अपने पिंसर्स का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद Scorpions को कलेक्ट करने के लिए मुख्तलिफ मेथड्स का इस्तेमाल किया जाता है। इनको कलेक्ट करने के लिए हम टर्निंग स्टोन्स, यानी अगर आपने हिली एरिया से Scorpions को कलेक्ट करना है तो स्टोन्स को एक लोहे के रॉड के जरिए आप टर्न कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपने Scorpions को रात के वक्त कलेक्ट करना है तो फिर आपको यूवी लाइट्स का इस्तेमाल करना होता है। आमतौर पर Scorpions को कलेक्ट करने के लिए ऐसे डेज को सिलेक्ट किया जाता है जब चांद की रोशनी ना हो, बिल्कुल अंधेरा हो। उस वक्त यूवी लाइट्स अगर ऑन की जाए तो इनकी बॉडी के अंदर स्पेशल प्रोटीन्स होती हैं। जब यूवी लाइट इनकी बॉडी के ऊपर पड़ती है तो ये ग्लो करते हैं और आसानी से फील्ड के अंदर इनको देखा जा सकता है। उसके अलावा Scorpions को कलेक्ट करने के लिए हम पिट फॉल ट्रैप्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो Scorpions मुख्तलिफ किस्म के हैबिटेट्स के अंदर पाए जाते हैं। इसको हम मुख्तलिफ मेथड से कलेक्ट कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत ज़्यादा वैरायटी है। अगर इसकी जो वैरायटी है उसको हम स्पाइडर्स के साथ कंपेयर करें तो स्पाइडर्स हाईली डाइवर्स ग्रुप है, जबकि जो Scorpions हैं इनके अंदर इतनी डाइवर्सिटी नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर हम सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बात करें तो पाकिस्तान के अंदर इनकी अभी 15 से 20 से ज़्यादा स्पीशीज डिस्कवर नहीं हुई, जबकि अगर हम दुनिया के अंदर बात करें तो दुनिया में भी इनकी 2500 से ज़्यादा स्पीशीज नहीं है, जो इंडिकेट करती हैं कि ये जो ग्रुप है ये बहुत ज़्यादा डाइवर्स ग्रुप नहीं है।